स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते हैं आज का प्रशन अंतरराष्ट्रिय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है A. 1 अप्रेल B. 1 माई C. 15 माई D. 1 जूर Answer B. 1 माई Explanation अंतरराष्ट्रिय मजदूर दिवस जिसे माई दिवस के रूप में भी जाना जाता है दुनिया भर में श्रमिकों के सम्मान में हर साल एक माई को मनाया जाता है ये दिन समाज और देश के विकास में श्रमिकों और श्रमिक वर्ट के योगदान को पहचानने में मदद करता है अगला प्राश चुनाव के संदर्द में SLU क्या है? A. सिंबल लोडिंग यूनिट B. सुरक्षा लॉकिंग यूनिट A. सिंबल लोडिंग यूनिट SLU किसी विशेश सीट पर चुनाव लड़ रहे उमीदवारों का नाम वचुनाव चिनह वीवी पैट या पेपर ट्रेल मशीनों पर अप्लोड करती है अब भारत का चुनाव आयोग ECI सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुपालन में सिंबल लोडिंग यूनिट्स SLU को 45 दिन तक EVM के साथ स्ट्रॉंग रूम में सुरक्षित रखेगा चुनाव आयोग सिंबल लोडिंग यूनिट्स SLU को संभलने और संग्रहीट करने के लिए एक मई 2024 को एक नया प्रोटोकॉल जारी कर दिया है अगला प्राश्ट अंतर राष्ट्रिय शत्रंज महासंग ने हाल ही में किसे ग्रेंड मास्टर की उपादी से सम्मानित किया और हरिकाद रोनावली के बाद वैशाली तीसरी भारतिय महिला ग्रेंड मास्टर है वैशाली ने पिछले साल स्पेन में लो ब्रेगेट ओपन टूर्नामेंट में ग्रेंड मास्टर के लिए जरूरी 2500 ELO अंखासिल किये थे अगला प्राश्न भारत ने स्मार्ट पंडुब्बी रोधी मिसाइल का परीक्षन किया ये किसके द्वारा तैयार किया गया है ए हिंदुस्तान एरोनोटिक्स लिमिटेड बी इस रो सी डी आर्डी ओ डी इन में से कोई नहीं आंसर सी डी आर्डी ओ एक्स्लिनेशन भारत अरिसा के बाला सोर तर्टवर सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड विलीज ओफ तॉर्पीडो स्मार्ट पंडुब्बी रोधी मिसाइल प्रनाली का सफलता पूर्वक परीक्षन किया है स्मार्ट अगली पीडी की मिसाइल आधारित हल्के वजन वाली तार्पीडो डिलीव आंसर दी यूवराज सिंग एक्स्प्लिनेशन अंतराश्ट्रिय फ्रिकेग परिशद आईसी सी ने भारत के दिगगज और राउंडर यूवराज सिंग को आईसी सी में अंस T20 वर्ल्ड कप दो हजार चौबीस का ब्रांड एमबसेडर नियुक्त किया है। कि अंसर आईस्प्लिनेशन अंसर चाहा है।